अपने ही चैनल नेक्स्ट news today में। तो दोस्तों, आज बहुत ही बड़ी खबर है आप सबों के लिए दोस्तों, शिक्षक से लेकर जेपीएससी छात्र और साथ ही साथ बेरोजगार युवकों के लिए भी बहुत ही बड़ी खबर है। तो चलिए हम एक एक खबर को पूरी जानकारी लेते हैं, वीडियो साथ पूरी तरह से बने रहें। किए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, तो क्या खबर है आप यहाँ पे देख सकते हैं। झारखंड शिक्षा मित्र संघ की बैठक रविवार को ब्रजमोहन पाठक की अध्यक्षता में हुई। बैठक में राज्य में पारा शिक्षकों के लिए बनाई जा रही सेवा शर्त नियमावली पर विचार किया गया। बैठक में वक्ताओं ने कहा कि पारा शिक्षकों के लिए सेवा शर्त नियमावली बनाई जा रही है। इनमें शिक्षक पात्रता परीक्षा सफल अभ्यर्थी को प्राथमिकता दी जा रही है। शिक्षक पात्रता परीक्षा पास पारा शिक्षकों की संख्या लगभग दस हज़ार है, जबकि पचास हज़ार ऐसे पारा शिक्षक हैं जो शिक्षक पात्रता परीक्षा पास नहीं हैं। बैठक में पा, सभी पारा शिक्षकों को अस्थायी करने की मांग की गई। बैठक के बाद संघ का प्रतिनिधिमंडल मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मिला। प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री को बताया कि पारा शिक्षकों के लिए प्रस्तावित नियमावली में केवल शिक्षक पात्रता परीक्षा सफल पारा शिक्षकों को प्राथमिकता दी गई है। प्रतिनिधिमंडल ने मुख्यमंत्री से सभी पारा शिक्षकों के अस्थायीकरण व वेतन मांग देने की मांग की। मुख्यमंत्री ने प्रतिनिधिमंडल को उनकी मांग पर विचार का आश्वासन दिया। बैठक में मोहम्मद जाहिद हुसैन, गदाधर महतो, अरुण गोप इत्यादि सम्मिलित थे। साथ ही साथ अगली खबर आप यहाँ पे देख सकते हैं, सरकार पारा शिक्षकों को वेतनमान दे, मोर्चा का कहना है। जैसे कि एकीकृत पारा शिक्षक संघ मोर्चा की बैठक रविवार को मोराबादी में हुई है। बैठक में सरकार से चुनाव पूर्व किए गए वादा को पूरा करने की मांग की गई। वक्ताओं ने कहा कि सरकार राज्य के सभी पारा शिक्षक को अस्थायी करते हुए वेतनमान दे। बैठक में अप्रशिक्षित पारा शिक्षक के प्रशिक्षण की व्यवस्था व उनके रोके गए मानदेय का भुगतान देने की मांग की गई। तो चलिए अगली खबर पर चलते हैं। और साथ ही साथ आप यहाँ पे अगली खबर देख सकते हैं दोस्तों, जेपीएससी छात्रों के लिए है। जेपीएससी छात्र ने सीएम से मिले और उन्होंने मांग की कि इनकी इंटरव्यू जो है रोक दी जाए। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, जेपीएससी अभ्यर्थी ने मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से मुलाकात की और उन्हें छठी सिविल सेवा परीक्षा में हुई अनियमितता, आरक्षण में त्रुटि की जानकारी दी। उन्हें गड़बड़ी से संबंधित दस्तावेज भी सौंपे। अभ्यर्थी इस परीक्षा को रद्द कर नए सिरे से परीक्षा लेने की मांग कर रहे थे। इस पर सीएम ने फोन पर एजी से स्वयं बात की और अभ्यर्थियों ने कहा कि वे विषय विषय पर जल्द निर्णय लेंगे। उन्होंने अभ्यर्थियों को महाधिवक्ता के पास भी भेजा। उधर महाधिवक्ता ने प्रतिनिधिमंडल से कहा है कि वे मुख्यमंत्री को अपने निर्णय से अवगत करा देंगे। छठी जेपीएससी के साक्षात्कार जैसे कि सोमवार 24 फरवरी से ही शुरुआत है। तो चलिए हम आपको अगली खबर पर ले चलते हैं दोस्तों।
तो अगली खबर बेरोजगार युवकों के लिए है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, राज्य में पंद्रह हज़ार वैकेंसी, लेकिन डिग्री लेकर सड़क पर घूम रहे हैं युवक। जी हाँ दोस्तों, क्या खबर है तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, झारखंड के बेरोजगारों की पीड़ा यह है कि उनकी उम्र निकलती जा रही है, कैसे और कब नौकरी मिलेगी किसी को पता नहीं है। सवाल यह भी है कि बहाली हो तो आखिर कैसे, क्योंकि जेपीएससी में दो सदस्य नहीं हैं, जबकि जेएसएससी में अध्यक्ष और सदस्य का पद खाली है। हालांकि यह है कि उन्नीस साल में जेपीएससी सिर्फ पाँच सिविल सेवा परीक्षा पूर्ण कर पाया है। बीवी में शिक्षक नहीं है, पठन पाठन प्रभावित हो रहा है। और साथ ही साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं, झारखंड लोक सेवा आयोग 28 से अधिक परीक्षाएं ले चुकी है, जिनका परिणाम लंबित है। इस कारण अट्ठाईस सौ इक्यावन पदों पर नियुक्ति नहीं हो पाई है। तो यही खबर है दोस्तों, यदि आपका जेएसएससी का अध्यक्ष बन जाते हैं तो जल्द ही पंद्रह हज़ार पर वैकेंसी निकाली जाएगी। और अगली खबर आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमेशा विवादों के घेरे में रही है जेपीएससी नियुक्ति परीक्षा, तो ये जेपीएससी के लिए ही है। और साथ ही साथ आप यहाँ पे देख सकते हैं, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग में अध्यक्ष की ही नहीं हुई है नियुक्ति, तो ये जेएसएससी का न्यूज़ है। तो आशा करता हूँ कि आपको पूरी जानकारी मिल चुकी होगी। तो आप एक लाइक अवश्य कर दें और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दें। तो आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू.